दिल की धड़कने तेज हुई जारी थी दोस्तों और आखिरकार वो लमहा आ गया पूरे इंडिया को पूरे भारत को मेरे तरफ से तहे दिल बधाई दोस्तों आखिरकार चंद्रमा पर चंद्रायन जो है वो लैंड कर गया है भारत के लिए ये एक एतिहासिक लमहा है मैं जादा कुछ नहीं कहूंगा दोस्तों क्योंकि आज खबर हमारे वैज्ञानिक हैं हमारे वैज्ञानिकों की कोशिश कि वो कभी नहीं हारे और इस लमहे को अंजाम तक पहुचाने के लिए उन्होंने दिन रात एक कर दिया इसरो को बधाई इंडिया को बधाई आईए ए मॉड्यूल होवरिंग आट नियरली वन फिफ्टी मीटर्स अबाव द लूना सर्फिस जी हाँ आप इस तालियों के गड़गड़ा हट को सुन सकते हैं जो कि सेकेंड हैवरिक फिस के कम्प्लीट होने के बाद इन सारे वैज्ञानिकों के द्वारा की जा रही है जी हां अगर थिर से ध्यान से देखें तो आल्टीट्वड पुना कम होता जा रहा है अभी हम लोग लगवग लगवग एक सो पैतिस मेटर की उचाई पे हैं अब याप यह देख सकते हैं कि लाइंडर की उचाई लगभख सब्सक्राइब के आसपास बची हुई है अब लगभख सब्सक्राइब के लाइंडर की वेगबान को कम किया जा रहा है और हम अब लगभख पचास मीटर से भी कम आ चुके हैं आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि हम पाव लाइंडर की चुके लाइंडर की वेगभख सकते हैं लाइंडर माडूल पूरी तरह से शेपली और साफली चंद्रमा के सता पे लाइंड हो चुका है यह हम लोगों के लिए बहुत ही गर्व की वात है हिंदी में एक कहावत है कि चंद्रमा मा दूर के लेकिन अब हमें कह सकते हैं कि चंद्रमा मा अपने घर के भोटी उंदा, the hard work of the entire ISRO community has come to fruition क्यूंड उक्म पूलिए जिर। ए değiş doing one of you you and your family for the wonderful work you did in his row so thank thanks to him for the support that he is giving to us for missions 산 NT zosta cierto theayım I think that's a great word of comfort that we are receiving for pursuing the inspirational work that we are doing for the nation. I want to tell you and I want to thank you also for each and everyone who prayed with us in the last many days, who wanted this success to happen in Israel. I thank all those people all around the country and maybe beyond the country for their blessings and wishes and affection that he has given to each one of us for doing this work for the last so many years. I want to specifically thank some senior people who have been standing with us, especially the name of Kiran Kumar, sir, and Mr. Kamalakar, Shri Kotesha Rao. They have been helping so much. They were part of the team to help them to get the confidence and get the reviews done to ensure that nothing goes with any mistakes. And of course, this is not the work of us alone. This is the work of a generation of Israel leadership and Israel scientists. And this is a journey we started in Chandrayaan 1, continued in Chandrayaan 2, and Chandrayaan 2 craft is still working and doing a lot of communication work with us. And all the team that contributed to building Chandrayaan 1 and Chandrayaan 2 should be remembered and thanked while we celebrate Chandrayaan 3. And this is an incremental progress and definitely a great, huge one it is. And thank you so much for all the support and work that you have done. अपैसिए, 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 आइसा इतिहास बनते हुए, देखते हैं, तो जीवन थन्य हो जाता है. ऐसी एतिहासी घटनाएं राष्ट जीवन की चिरंजीव चेतना बन जाती है ये पल अब विश्मनिया है ये ख्षा अभुद्पुर्व है ये ख्षा विक्सिद भारत के संखनाद का है ये ख्षा नए भारत के जैगोश का है ये ख्षा मुश्किलों के महा सागर को पार करने का है ये ख्षा जीत के चंद्रपत पर चलने का है ये ख्षा एक सो चालीस करोड धरकनों के सामर्थ का है ये ख्षा भारत में नई उर्जा नया विश्वास नई चेतना का है ये ख्षा भारत के उदयमान भाग्य के अहवान का है अम्रत काल की प्रथम प्रभा में सभल ताकी ये अम्रत भर्षा हुई है हमने धर्ती पर संकल पलिया और चांद पर उसे साकार किया और हमारे वेज्ञानिक सात्यों ने भी कहा इंडिया इद नाव अंद मून आज हम अंतरीक्ष में नए भारत की नई उडान के साच्छी बने हैं साथ्यों मैं इस समय ब्रिक्स समीट में हिस्सा लेने के लिए दक्षिन आफ्रीका में हूँ लेकिन हर देश वाची की तरह मेरा मन चंद्रयान महावियान पर भी लगा हुआ था नया इतिहास बनते ही हर भारतिय जश्न में डूब गया है हर गर में उत्सम शुरू हो गया है